असलाम आलेकुम डियर स्टूरेंट्स माइनम इस मोहमद दाउद आज की वीडियो में हम एक एम्पोर्टन टॉपिक को डिसकस करेंगे के ट्रμεब दो के लाउससे के घ्र अससर नंसे में एक सर्ट हो अधर लाउसे इस स्ल्फिंद ओ गॡूर्टन के ट्रेसिें आज के खेहांसे GOP T बैसिकली आज की वीडियो में हम इन चीजों की सालिबिलिटी को वाडर के अंदर वो डिसकस करेंगे के डाउन दो गुरूप हम आते हैं गुरूप सेकंड एलेमेंट्स जो है जिसमें बारेलियम, मैगनेशियम, कैल्सियम और बैरियम यह यह चीजे हैं तो इन एलेमेंट्स म में डाउन दो गुरूप सालिबिलिटी का क्या ट्रेंड होता है, इनके सलपेट्स, हैडरोकसाइड्स और कार्बोनेट्स का, वीडियो को लास्ट तक देखिए, आज में आपको एक एंपोर्टेंट्ट ट्रिक वो समझाने वाला हूँ, और उस ट्रिक को याद करके, इंश आपके कंपाउंड इस फोर्म फोर्म इट्स कंस्टिट्टिवें गेशियस आइन अंडर स्टेंड कंडिशन, इट देपेंड अपन दे लेंथ अपन दे बॉंड बॉंड बेट्वीन कैटाइन और अनाइन, अब जो इनर्जी रिलीज होती है, जब वन मॉल आपके कंपाउ ईनर्जी यह लेट्स इंतालफी जो वो बोलते हैं, fold ऐमपल, इसके six बॉंड, जre is कंबाइण होकर कितनी से करमाउंड रहे हैं कंपाउंड के लिए यह उसकी इंतालफी है, यह बंड करती है जो आइन के संटर के दरम्यान जो टेस्टिंस देशन करती हैं, अगर डैस्ट कम है तो फिर लेटस इंटाल भी जो है वो ज्यादा होगी इसको उल्टा करके भी आप पड़ सकते हैं कि आमाउंट आप इनर्जी एब्सॉर्ब वेन वन मॉल आप गेशिस वन मॉल अपकंपाउंड इस गेशिस आइन्स तो इस तरह भी आप इसको बोल सकते हैं यहां पर दे कि अधिकलव की आप इसको बोलान आ पंट आप दे तो इसको और बोलान वेल इसकोलव सप्टोंड आप इसका मतलब है शांते अध्र बॉन्ट नंग हाईर वो लेटस इनर्जी जितनी बॉन्ट लेंग्ज जो है वो कम होगी उतनी जो है उसके दर्मयान और अट्रैक्शन तो यह वह ज्यादा होगी और लेटेस इनर्जी भी ज्यादा होगी और मतलब यह हुआ को ज्यादा इनर्जी रिक्वाइट है तो मतलब यह हुआ कि ज्यादा energy required होने की वजा से इसकी solubility जो है वो कम हो जाएगी तो यह point बहुत important है कि solubility has inverse relationship with the lattice energy अब आते हैं hydration enthalpy पर hydration enthalpy it is the energy released when one molar of gaseous ions is completely hydrated by water molecules under standard conditions अब आपने किसी compound को break तो कर लिया उसको उनको ions में convert कर लिया लेकिन यहां पर दूसरा factor आ जाता है कि water molecules अब इसको surround करेंगे इसको hydrate करेंगे अब इसको hydrate करने के दुरान कितनी energy release होती है one mole के लिए उसको हम बोलते हैं hydration energy smaller ions are more hydrated and thus having high hydration enthalpy जो ions small होती है उसका size small होता है मतलब उसकी charge density ज्यादा होती है तो ज्यादा water molecules जो है उसको hydrate करेंगे मतलब यह कि अगर salubility के हम बात करें तो salubility is directly proportional to hydration enthalpy ज्थने hydration enthalpy ज्यादा होगी उतनी ज्यादा ज्यादा molecules उसको surround करेंगे तो smaller size के लिए hydration enthalpy जो है वो ज्यादा होगी अगर smaller size वो आइंज है यहाँ पर देखे मैंने mention भी किया हुआ है कि solubility of hydroxide जो है जैसे जैसे हम down the group जाते है it increases while solubility of sulpates and carbonates that decreases down the group अब यह important point है कि down the group हम आते है solubility जो है क्यों hydroxide की increase होती है जबके sulpates और carbonates के लिए वो decrease होती है आपके textbook में वो values भी दी गई है solubility product के जिससे हम बता सकते है कि इसके solubility product के value को अगर हम देखे तो हमें पता चलता है कि increase आता है hydroxide में और sulpates में वो decrease आता है उन values को मैंने यहां पर mention नहीं किया कम space होने की हुजासे लेकिन मैं इस चीज़को दूसरे point आप यूसे यहां पर आपको समझाऊंगा so let's come to the point hydroxides के लिए as we move down the group the size of cation increases and thus distance between ions increases which causes decrease in latest energy and thus solubility increases अब hydroxide के case में जैसे जैसे हम down the group आते हैं तो जो cation होता है पहले पर example barylum है पर magnesium है पर calcium है strontium है बेरियम है तो जैसे जैसे हम down the group आ रहे हैं तो down the group आते हुए क्या हो रहा है कि size जो है वो cation का increase हो रहा है अब अगर size increase हो रहा है so by definition latest energy जो है वो decrease होगी और यहाँ पर मैंने आपको mention किया हुआ है कि solubility is inversely proportional to latest energy अब अगर हम down the group आ रहे हैं size increase हो रहा है distance increase हो रहा है तो जितना distance decrease होगा increase होगा उतनी latest energy जो है वो कम होगी और latest energy जितनी कम होगी तो solubility जो है वह increase होगी मतलब यह है कि हाड़ रोकसाइड के लिए अगर हम बात करें तो solubility जो है इस वजह से down the group क्या हो रही है increase हो रही है कि down the group हम आ रहे है latest energy जो है वह decrease हो रही है जिसकी वजह से solubility जो है वो increase हो रही है क्योंकि दोनों का inverse relationship है अब देंके यहां पर कि down the group हम आते हैं hydration enthalpy also decreases down the group but due to the square factor f is inversely proportional to the square of the distance between the charges latest enthalpy decreases faster than hydration enthalpy अब student अक्सर question पूछते हैं कि down the group हम आते हैं है तो hydration enthalpy भी तो increase हो रही है क्योंकि down the group जैसे हम आ रहे हैं size increase हो रहा है size increase होनी की वज़ासे charge density वो कम हो रही है जिसकी वज़ासे कम molecule जो हो water case को hydrate करेंगे तो down the group हम आते हैं hydration enthalpy जो है वो भी decrease हो रही है और अगर hydration enthalpy decrease हो रही है तो मतलब यह है कि solubility को वो भी decrease होना चाहिए था अब यह logical point है यहाँ पर आप इस चीज़ को समझे का latest energy में जितना decrease आता है उतना decrease वो hydration energy में नहीं आता चूंके latest energy के लिए हमने जो पड़ा के charges के दरमयान जो distance स्क्वेर यहाँ पर मुझूद है तो square factor की वज़ासे जो distance में decrease आता है तो वो ज्यादा होता है as compared to the decrease in hydration energy इस वज़ा से हम कहते हैं के overall greater decrease in lattice energy and less decrease in hydration energy तो हम decision किस चीज़ पर लेंगे decision हम लेंगे latest energy पर तो latest energy is inversely proportional to solubility के लिए latest energy decrease हो रही है solubility increase हो रही है hydroxide के लिए अब अगर हम बात करें sulpates या carbonates के लिए तो उसके लिए भी यही same thing है वहता है जिस तरह यह मैंने about discussion की लेकिन एक difference है के लिए ट्थी क़ख ये छी जून एका लाच चत्वपै ये शडदाय के लाच चाट की अव Michelinज़ और लाच उले लाच च吧 quand लाच चाट उव लाच अवे टीओ ट्रने अच ऑ्र लाच ंने से oh L ionante पर लाच बाच पर लाच लाच इनका ओुपैंगर टू the case in group 2 hydration enthalpy decreases the same way it decreases faster than the decrease in latest energy अब जैसे जैसे हम down the group आ रहे हैं sulpates और carbonates के case में तो वहाँ पर भी latest energy में और hydration energy में decrease आता है लेकिन remember यहाँ पर sulpate का जो size है चुँके वो बड़ा है hydroxide चोटा है sulpate जो है iso4-2 sulpate iron वो बड़ा है अब इतना बड़ा size अगर है और उसके मकाबले में आप चोटा सा magnesium ले ले पर beryllium ले ले, magnesium ले ले, calcium ले ले तो definitely उनके sizes में वो increase आ रहा है लेकिन वो जो latest energy में वो decrease आता है वो इतना ज्यादा नहीं होता वो इतना significant नहीं होता due to the larger size आप sulpate और इसकी shape इस तरह है कि उन उस latest energy में इतना decrease नहीं आता जितना decrease down the group आते हुए hydration energy में आता है मतलब यह हुआ कि sulpate और carbonate के case में hydration energy के hydration energy में जितना decrease आ रहा है उतनी जो है उतनी latest energy में decrease नहीं आता इस वज़ासे हम decision केस चीज़ पर लेंगे hydration energy पर लेंगे तो यहाँ पर देखे कि solubility is directly proportional to hydration enthalpy तो hydration enthalpy down the group वो decrease हो रही है जिसकी वज़ासे solubility, sulpate और carbonate की वो decrease होती है इसमें दो चार बात यह और भी है इसको आप खुद भी समझ सकते हैं अपने बुक से I hope you understand these things tell next video stay tuned thank you very much